UPSC 2023 का पेपर विवादों की भेंट चढ़ गई। ना सिर्फ सीसेट के पेपर में अपितु पेपर वन भी उतना ही विवादित रहा है। इस बार पेपर वन और पेपर टू दोनों पर सेपरेटली केस किए गए हैं। जहां पेपर वन की कार्रवाई दिल्ली हाई कोर्ट में होने वाली है, वहीं पर पेपर टू की सुनवाई केट में होने वाली है। पेपर वन का जो विवाद है, पहला विवाद ऑप्शंस के रूप में है। ये ऑप्शंस जो है तुक्केबाजी को बढ़ाती है। एग्जाम्पल के तौर पर इस पहले क्वेश्चन का आंसर जो है ओनली वन सही है। अब कोई सिर्फ इसे सही टिक करके आया है एग्जाम में, लेकिन एग्जामिनर को कैसे पता चलेगा कि उसने इसी को सही मान के और इन दोनों ऑप्शंस को दूसरा और तीसरा को गलत माना था। ये इसका बनाने का सही तरीका था। लेकिन मान लेते हैं किसी ने पहले ऑप्शंस को गलत माना, दूसरे को सही माना और तीसरे को गलत माना, तब भी उसका आंसर यही आएगा। किसी ने क्या किया, पहले को गलत माना, दूसरे को गलत माना, तीसरे को सही माना, फिर भी उसका आंसर यही आएगा। तो इस तरह से तीन पॉसिबिलिटीज क्रिएट हो जाते हैं। और इससे क्या होता है कि किसी ने गलती से कुछ पहला मार दिया तो ऐसे में तुक्केबाजी या फिर किस्मत, लक जो है फैक्टर काम करने लगता है। Same possibility only two pair के लिए हो सकता है। अगर मान लेते हैं इसी केस में दो पेयर ही सही होता है, ये आंसर सही होता है, तो इसमें कितने पेयर बन सकते हैं? एक दो का पेयर बन सकता है, एक तीन का पेयर बन सकता है और दो तीन का पेयर बन सकता है। लेकिन अब देखने वाली बात यह है कि जिस स्टूडेंट ने टू पेयर्स समझ के आंसर टिक किया है, वह कौन से दो पेयर उसने चुने थे या कैसे पता चलेगा? क्या उसने वास्तविकता में सही तरीके से टिक किया था या फिर उसने कुछ दो गलत पेयर्स चूज किए और उसका लकली करेक्ट हो गया? ऐसा भी संभव है कि ऐसे में उसने एट रैंडमली ऐसा कर दिया है। ज़्यादा पॉसिबिलिटीज या बनती है क्योंकि लगभग यह असंभव हो जाता है कि इस तरह के पेपर में हंड्रेड परसेंट नॉलेज यूज किया जा सके, तो ऐसे में ऐसी पॉसिबिलिटीज बहुत अधिक बढ़ जाती है और इससे तुक्केबाजी को बढ़ावा मिलती है। और इसका बड़ा कारण है कि इस तरह से टोटल 47 क्वेश्चंस, सैंतालीस क्वेश्चंस ऐसे बनाए गए थे, सेट किए गए थे। तो इस तरह से इतने भारी मात्रा में जब क्वेश्चंस आते हैं तो जो है ट्रिक, तुक्का जिसे हम लोग कह रहे हैं, उस वह फैक्टर काफ़ी बढ़ जाता है, इंक्रीज कर जाता है। तो पहला जो फैक्टर है यही है।
दूसरा जो विवाद का मुद्दा है वह है वेग्यू, अर्थात जो ऑप्शंस दिए हुए हैं उसमें अस्पष्टता, और यह उत्पन्न कैसे हुई। जैसे इसी क्वेश्चन को लेते हैं, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ का मतलब क्या है, तो इसका मतलब ये चारों ऑप्शंस जो हैं सही हो सकते हैं, लेकिन अब UPSC तो सिर्फ एक ही आंसर टिक करेगा। अब ऐसे में होगा क्या कि हम लोगों को वह ऑप्शन चूज करना होगा जो बहुत अधिक करेक्ट हो, लेकिन इस क्वेश्चन में भी देखते हैं कि दो ऐसे ऑप्शंस मिल रहे हैं जो बहुत ज़्यादा करेक्ट हैं। तो अब ऐसे में लास्ट में UPSC के पास डिस्क्रिप्शन है कि वह किसे फाइनली चूज करता है राइट ऑप्शंस के रूप में। तो ऐसे में इस तरह के क्वेश्चंस जो है बेहतर एस्पायरेंट्स को नुकसान पहुंचाते हैं, और यह परीक्षा फिर से लक पर डिपेंड हो जाता है कि आपने कौन सा ऑप्शन चूज किया। आपके पास भी दो ऑप्शंस थे, आप मार सकते थे किसी एक को, लेकिन आपका अब किस्मत कैसा था कि आपने उस समय क्या डिसीजन लिया और कौन सा एक मार के आपने निकला। और ऐसे प्रश्नों की संख्या 8 से 10 बताई जा रही है कि ऐसे प्रश्न जिनके एक से अधिक उत्तर आ रहे थे एग्जाम में, और चूँकि पेपर ऑब्जेक्टिव है तो इस तरह से सब्जेक्टिव पेपर सब्जेक्टिव आंसर्स हो जाने से जो आंसर्स हैं जनरली नहीं आ पाता है और एक से अधिक आंसर्स आने लगते हैं, तो यह भी जो है एक समस्या बन के उभरी है। तीसरा जो समस्या उभारा गया है वह है पेपर जो है काफ़ी रैंडम आर्बिट्रेरी बनाया गया है, क्वेश्चन जहाँ तहाँ से सेट किया जा रहा है। एग्जाम्पल के तौर पर 92 नंबर क्वेश्चन को हम लोग लेते हैं। इसमें जो क्वेश्चन है वह ऑफिशियल सीक्रेसी एक्ट 1923, the Indian evidence act 1872 और द आर्म्स अमेंडमेंट एक्ट 2019। तो भैया ये तो वकील भी इतने गहराई से नहीं पढ़ते, लॉयर्स भी इतने अच्छे से नहीं पढ़ते, तो ये तो जो जनरली एक आईएएस एस्पायरेंट या UPSC का एस्पायरेंट होता है वह जनरली लक्ष्मीकांता, डीडी बासु और जो न्यूज़पेपर है द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, ये सब पढ़ते हैं। तो ऐसे में इतनी गहराई से कंटेंट तो उनके पास आएगा ही नहीं, और उनके पास इतना टाइम नहीं है कि सारे एक्ट जाके पढ़ें, क्योंकि UPSC ने कोई स्पेसिफिक एक्ट तो लिखा नहीं है सिलेबस में कि आप इसको पूरी तरीके से पढ़ के आइए। हाँ, पीपल रिप्रेजेंटेशन एक एक्ट लिखा हुआ है मेंस के सिलेबस में, तो उसे सभी लड़का पढ़ते हैं।
ऐसे में इस तरह के प्रश्न जो है नॉलेज चेक करने के लिए ना होके एग्ज़ाम में जो है उसको प्रताड़ित करता है। हाँ, ऐसी क्वेश्चंस कुछ होने चाहिए ताकि इससे जो है विद्यार्थी पर प्रेशर बने और उसके प्रेशर हैंडलिंग की क्षमता को जांचा जा सके। लेकिन बहुत अधिक आउट क्वेश्चन पूछने से उस पर अनावश्यक दबाव बनता है, वह और भी बिखर जाता है पढ़ते पढ़ते, वो सोचता है कि वो उसे पढ़ना क्या चाहिए और एग्ज़ाम जो है मिसगाइड कर देता है। इस तरह से कई लोगों के करियर डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। इस तरह से पेपर वन की कुछ समस्याओं को हमने देखा है। बाकी तीन जुलाई को इस पर दिल्ली हाई कोर्ट में मेरिट पर बात होगी और उस समय अन्य बातें निखर के सामने आएंगी और इसके बाद कोर्ट ही डिसाइड करेगी कि पेपर वन में क्या होना है। सुनने के लिए धन्यवाद।